नमस्कार दोस्तों, एक न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। मुझे लगा कि उस न्यूज़ पे बात करना सही रहेगा, क्योंकि दोस्तों ये बात ही कुछ इस तरीके की है कि जो नेपाली सिनेमा से जुड़ी है, और आप सभी को पता ही है कि जहां पर नेपाली सिनेमा से जुड़ी खबरें आती है, आपका भाई सत्य तथ्य और सही बोलने के लिए जाना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर एक न्यूज़ निकल के आ रही है कि जो नेपाल के जाने माने डायरेक्टर हैं शोभित बस्नेत, वो गए हुए थे मुंबई और द Kapil Sharma शो के सेट पर भी वो पहुंचे हुए थे। जैसे कि आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक न्यूज़ है ठूलो पर्दा डॉट कॉम, वहीं पर यह दिखाया गया है कि भारतीय कॉमेडियन कपिल शर्मा से शोभित बस्नेत बात किए और नेपाली सिनेमा की प्रचार प्रसार के लिए भी वहाँ पर उन्होंने रिकमेंडेशन किए कि आप नेपाली सिनेमा को भी प्रचार प्रसार कीजिए। और जहाँ तक कि इस न्यूज़ के मुताबिक कपिल ने ये भी कहा कि आपकी सिनेमा को प्रचार किया जाएगा, जो आने वाली फिल्म है शोभित बस्नेत की, उस फिल्म को प्रचार करेंगे, यानी उसका प्रमोशन करेंगे कपिल शर्मा। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि क्या वाकई में कपिल शर्मा के शो पर जाकर नेपाली सिनेमा का जो प्रचार प्रसार है, प्रमोशन करना है, वो सही रहेगा। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर शोभित बस्नेत जी को कहना चाहूँगा कि सर, सबसे पहले आप अपने कंटेंट पे ध्यान दीजिए। और जैसे कि जग जाहिर है, पूरे नेपाली ऑडियंस को पता है कि नेपाली सिनेमा जैसे तैसे कर कर कॉमेडी जो जोनरा है उसमें ही थोड़ा सरवाइव कर पा रहा है, वरना दूसरे जैसे ही दूसरा कैटेगरी में जा रहा है तो दम तोड़ दे रहा है। तो कहीं ना कहीं आप लोगों को मेहनत करने की ज़रूरत है अपने कंटेंट पे, अपने स्क्रिप्ट पर, और जितना हो सके डाइवर्सिफाई करना है आपको कि हर लोगों को वहाँ पर समेटा जा सके, एक निश्चित जगह पे नहीं रहना है। अगर आपको वाकई में नेपाली सिनेमा को पूरे दुनिया के सामने रखना है तो डाइवर्सिफाई आपको करना ही पड़ेगा। भले ही मैंने प्रेम गीत थ्री का बहुत ही ज़्यादा प्रमोशन किया, शायद मुझे ऐसा नहीं लगता है प्रेम गीत थ्री जो मूवी आई थी प्रदीप खड़का की, मेरे से ज़्यादा कोई उस फिल्म का प्रमोशन किया होगा। तो क्योंकि मैं प्रमोशन इसलिए किया कि थोड़ा कंटेंट मुझे अच्छा लगा, आ, अच्छा मीन्स थोड़ा मतलब नेपाली सिनेमा में वैसा नहीं दिखाया गया था जिस तरीके के दिखाने के वो लोग प्रयास कर रहे थे। दूसरा कि पहली बार कोई नेपाली सिनेमा हिंदी में डब हो रहा था, तो कुछ यूनिक वो लोग किए थे, इसलिए मैं बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट किया था उस मूवी को। लेकिन भाई हर बार तो वैसा नहीं किया जा सकता है, आपको सिनेमा में भी अब दम होना पड़ा।
जैसे कि प्रेम की थ्री ही मूवी को आप ले लो, कहीं ना कहीं कुछ कमी कमजोरी उस मूवी में रह गई थी, जो कि नेपाली ऑडियंस खुद इस बात को कह रहे थे कि भाई मज़ा नहीं आया। जिस तरीके के हाइप बना हुआ था शायद उस तरीके के डिलीवर कर पाता प्रेम की थ्री, तो नो डाउट कि नेपाली सिनेमा एक अलग मुकाम पे पहुंचती। आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है जो नेपाली सिनेमा बना रहे हैं तो आप लोग सिर्फ नेपाल के कुछ इलाके को टारगेट करके मत बनाइए। अब आपकी सबसे ज़्यादा अगर कहा जाए तो नेपाल के ही तराई क्षेत्र जो है, मधेश रीजन, वहाँ के ऑडियंस खुद नेपाली देखना नहीं पसंद करते हैं, क्योंकि उन लोगों का जो कल्चर है, जो ट्रेडिशन है, वेशभूषा है या वैसे चेहरे वाले लोग नेपाली सिनेमा में बहुत ही कम मात्रा में दिखाया जाता है, तो उस फिल्म से वो लोग रिलेट नहीं कर पाते हैं। तो कहीं ना कहीं इस बात को दया हैंग राय सर भी बोले थे कि कहीं ना कहीं ये जो कमी कमजोरी है वो पूरे नेपाल को समेट कर आपको चलना पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों पे भी आप सभी को ध्यान देना होगा और थोड़ा क्या कहते हैं कि अपने जो स्टोरी लाइन है उसको डाइवर्सिफाई कीजिए, थोड़ा बढ़ाइए यार। कितना लव स्टोरी कीजिएगा, हीरो हीरोइन को कितना मारिएगा आप लोग। दोस्तों आपको क्या लगता है कि कौन सी ऐसी चीज़ को बदलेगा नेपाली सिनेमा में? अगर आपके हिसाब से अगर आपको कहा जाए कि आप क्या बदलाव देखना चाहते हैं नेपाली सिनेमा में, तो आ, आपका क्या राय होगा कि इस चीज़ को ठीक करने से नेपाली सिनेमा अच्छा हो जाएगा? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी नेपाल तथा नेपाल से जुड़ी ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।